Hello Friends, Welcome to Cooker City Kitchen आज मैं आपको बहुत ही टेस्टी और सिम्पल मिन्नी मेथी प्रांठा बनाने की रेस्पी बताऊंगे मिन्नी मेथी प्रांठा बनाने के लिए हमें चाहिए दो कप गेहु का आटा जिसमें आदा चम्मच नमक और एक चम्मच ओयल डालकर उसका डो बना लिया है लगबक 400 ग्राम मेथी जिसके पत्ते तोड़ कर धो कर उसे चौप कर लिया है एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 4-5 हरी मिर्च बारीक कटी हुई नमक स्वाधा नुसार, एक चम्मच अनारदाना पाउडर, आदा चम्मच अजवाईन और प्रांठा सेखने के लिए ओल और बटर मिन्नी मेथी प्रांथा बनाने के लिए सबसे पहले हम मेथी को फ्राई करेंगे इसके लिए हमने हाई फ्लेम पर एक कडाई को गरम किया है उसमें हम डालेंगे दो चमच ओयल और इसमें डाल देंगे मेथी नमक करेंगे क्रेंगे आके ये देखिए मेथी फ्राई हो गई है इसका सारा पानी सूंपर अब हम घ्यास को बटने और मेथी को निकाल सबस्सेया चैल fine अब इसमें हम डाल देंगे, हरी मिर्च बारीक कटी हुई, अनारदाना पाउडर, आप चाहें तो हमचूर पाउडर या चाट मसाला भी डाल सकते हैं, लाल मिर्च पाउडर, अजवाइन, अजवाइन को हम इस तरह से थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे, इससे इसका फ्लेव प्रांठे बनाने के लिए अब हम हाथ पर थोड़ा सा घी लगाएंगे, और आटे का डो लेकर एक थोड़ा बड़ा पेड़ा बनाकर, इसे सूखे आटे में लपेट कर, इसे लंबाई में नान की तरह बेल लेंगे, इसे हमें नान की तरह बेल लिया है, अब इसके उपर हम लगाएंगे, देसी घी, मैं घी लगा रही हूं, आप चाहें तो इस पर कोई भी ओल लगा सकते हैं, अब इसके उपर डालेंगे हम थोड़ा सा सूखा अटा, इसे इस तरह से फेला देंगे, और इसके उपर अब हम लगाएंगे, त्यार किया हुआ, मेथी का मिक्स्चर, और इसे, शारी रोटी पर इस तरह से फेला देंगे, और इस पर अब थोड़ा सा और आटा डालेंगे, और इसे इस तरह से थोड़ा प्रेस करके, आम इसे इस तरह से रोल करके, त्यार करेंगे, यह रोल त्यार हो गया है, अब इसे हम, इस तरह से, आट लेंगे, इस साइट का हटा देंगे, तो कि इसमें मेथी कम होगी, अब इस तरह से हम, इसके पीसिस काट कर, यह देखिए, और इसे हाँ से प्रेस कर देंगे, और यह देखिए हमारा मिन्नी प्रांठा फ्राइ करने के लिए त्यार है और इसी तरह से हम बागी के प्रांठे भी त्यार कर लेंगे कि देखिए मिन्नी मेथी प्रांठा सेखने के लिए त्यार है इन्हें मैने हाथ से ही प्रैस करके बेला है आप चाहें तो बेलन से हलके हाथों से बेल सकते हैं प्रांठे सेखने के लिए हमने तवा गरम किया है इसे हम घी से ग्रीस करेंगे इस तरह से और मीडियम आज पर हम इन प्रांठों को सेखेंगे इन प्रांठों को इस तरह से दबा दबा कर मीडियम आज पर दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक प्राई कर लेंगे यह देखिए प्रांठे बन कर त्यार है इन प्रांठों को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाखी के प्रांठे भी सेख लेंगे फ्रेंड्स मिन्नी मेथी प्रांठा बन कर त्यार है इसे मैंने सर्व किया है दही मखन और अचार के साथ आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं आप भी इसे बनाईए खाईए एंजॉय कीजिए अगर आपको मेरी ये रेस्पी पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक कीजि अपने कमेंट्स और सजेशन्स भी दीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग